कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन राइट ही हमसे ले लिया गया है, हम प्रोटेस्ट ही नहीं कर सकते। और दूसरी बात, जो ये चीज़ें लेके आए हैं, स्मार्ट मीटर लेके आए हैं, प्रॉपर्टी टैक्स लेके आए हैं, ये लोग हमसे जगह जगह टोल भरवाते हैं। पहली बात हमें जो है वो देखनी चाहिए कि जो गवर्नमेंट हम पे ये हाई टेक चीज़ें जो इम्पोज कर रही है, क्या हमारे यहाँ पे युवा जो अभी आप देखेंगे हमारे जे एंड के में सबसे ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट है, क्या आज के टाइम पे हम लोग वो टैक्सेस, वो जो चीज़ें हम पे इम्पोज की जा रही है, क्या हम वो भर सकते हैं? आप smart meters, this is my personal experience, yesterday I was paying my bill on phone app जो उनकी है, उन्होंने मेरी uh, मेरी uh, जो बिल थी वो पंद्रह सौ रुपये थी, वो राउंड फिगर कह के कहते हैं दो हज़ार भरो, मैंने दो हज़ार रुपये भरा। I will show, I do have the screenshot also. अभी उसमें क्या शो हो रहा है, मुझे अभी पाँच सौ साठ रुपये और भरना है। किस बात का भरना है, क्यों भरना है, उसका कोई पता नहीं। This is the fact. I have paid two thousand rupees, जबकि मेरा बिल सिर्फ पंद्रह सौ रुपये था। कहाँ जाएगा युवा आज का? हमारे पास ना एम्प्लॉयमेंट है। Being a very young lawyer, I am very much, you know, I am very much surprised कि हम कहाँ जा रहे हैं। हमने इस गवर्नमेंट को क्यों लाया था, हम क्यों बढ़े थे इस गवर्नमेंट की तरफ से? हम चाहते थे कि हम
अभी हम हाई कोर्ट के बिल्कुल बाहर खड़े हैं और हाई कोर्ट में आज जो है बार की तरफ से जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी गई थी जिसमें जम्मू बंद का समर्थन किया गया है। हमारे साथ यंग लॉयर एसोसिएशन के लीडर मौजूद हैं, मेंबरान मौजूद हैं, इनसे बातचीत करेंगे। लकी जी, जो बंद का समर्थन है, क्या वाई एल ए भी इसका समर्थन करता है?
Y L A young lawyer association J and K high court Jammu पूरी समर्थन कर रही है। कल जम्मू बंद काल है। ऑल जम्मू के जितने भी एसोसिएशन हैं उसके साथ हम खड़ा बिछाना उतर, उनके साथ खड़े हैं। और जो जेन्युइन काज है, एक टोल, स्मार्ट मीटर, उसमें प्रॉपर्टी टैक्स, ये एक जम्मू को उन्होंने जो गिफ्ट दिया है वो कल उसी विरोध में हम इनको कल जम्मू बंद की कॉल दे रहे हैं। उसके साथ यंग लॉयर एसोसिएशन पूरी समर्थन के साथ के साथ खड़ी है। जब तक युवा राजपूत सभा को जेल से रिहा नहीं किया गया, उनके एफ I R उनका क्रैश नहीं किया गया, तब तक हम विरोध करेंगे। और फिलहाल जो कल जम्मू जम्मू बंद की कॉल है उसके साथ यंग लॉयर एसोसिएशन ताना बिछाना इनके साथ खड़ी है और हम भी उनके साथ कंधे से कंधा मिला के चलेंगे।
रोहित जी, अगर बात करें हम, कुछ लोगों का ये भी कहना है कि ये जो सरोर टोल प्लाज़ा को इशू बना दिया गया है, ये आज अगर बंद कर भी दिया जाता है, जब रोड ठीक हो जाएगा, ब्रिज ठीक हो जाएंगे, उसके बाद फिर से लगा दिया जाएगा। लेकिन जो स्मार्ट मीटर्स हैं, असल इशू उसको छुपाना है, उससे लोगों का ध्यान भटकाना है। क्या आपको लगता है कुछ ऐसा हो सकता है?
देखिए डैंग साहब, जम्मू की जनता इतनी बेवकूफ़ नहीं है, हिस्ट्री रही है जनता की।
बड़े चीज़ें यहाँ पे बड़े चेंजेस पहले भी करने की कोशिश की जाएगी और कुछ एक नया मुद्दा उठा दिया जाता है। देखिए सरोल, जैसे आपने खुद ही बता दिया, सरोल टोल प्लाजा कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। अगर उसकी लीगैलिटी पे भी जाएँ, जो उसका एक्ट है नेशनल हाईवे के, जो अपने रूल्स बोलते हैं, उस रूल्स के हिसाब से भी ये ये देखा जाए, ये जो टोल है ये इलीगल है। क्योंकि आप देखिए जो पर्टिकुलर जो वहाँ पे स्पेस है, अगर उस स्पेस को भी आप पर्टिकुलर देखें, वो स्पेस भी मतलब सफिशेंट नहीं है एक टोल के लिए। सिक्सटी किलोमीटर का रेडियस है, एक ये जेन्युइन है। और जब आप एक रोड की कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, मैंने ज़ाती तौर पे आज से चार साल पहले एक आर टी आई लगाई थी इस इशू के ऊपर, और ये यहाँ पे ना एक सिक्योरिटी रीजंस की वजह से नेशनल हाईवे अथॉरिटी हमें बेवकूफ़ बनाती है। मैंने उनको आर टी आई लगाई थी, मैंने कहा कि ये जो अब टेन सेकंड्स वाला जो प्रोविज़न है कि जिसमें दस सेकंड दस सेकंड तक गाड़ी रहती है खड़ी, तो आप इसमें क्यों, देखिए इसे Jammu and Kashmir is a security sensitive state, यहाँ पे सिक्योरिटी इशूज़ रहते हैं जिसकी वजह से चेक पॉइंट्स की वजह से जो हम वो दस सेकंड वाला जो जो हमने जो रेडियस है वो जम्मू कश्मीर में एप्लीकेबल नहीं है। देखिए मतलब अपने आप को हर किसी के एक्सेप्शन से अपने आप को खुद ही एक्सेप्शन लगाते हैं जो कि एक्ट में कहीं एप्लीकेबल नहीं है। रही बात स्मार्ट मीटर्स की, देखिए टोल प्लाजा तो हटना ही हटना है, ये तो हमारी पहले डिमांड है, हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस इसमें बाहर ने आज से तीन दिन पहले कर भी दी है। रही स्मार्ट मीटर्स की, देखिए स्मार्ट मीटर्स में इश्यूज आ रहे हैं तभी लोग सड़कों पे हैं, लोग बेवकूफ़ नहीं हैं। सबसे ज़्यादा बिजली जो उत्पादन है वो हमारी राज्य करता है, हमारा यूटी करती है। हमारी यूटी में अगर इतनी बिजली का उत्पादन है, आप उनको सब्सिडाइज नहीं करिए, बट एटलीस्ट अपने लोगों को कुछ गिफ्ट तो करिए। मैं नहीं बोलता कि आप हमें फ्री करिए, हमें फ्री नहीं चाहिए, but you can give give some gift. आप टैरिफ कम कर दीजिए, आपको यूनिट्स को कम कर दीजिए, बट क्या करते हो आप बाहर के राज्यों को बिजली बेच रहे हो, पैसा कमाया जा रहा है, लेकिन अपने लोगों को दुखी किया जा रहा है। स्मार्ट मीटर में वेरिएशंस आ रही है, आप, आप में किसी के भी आप पूछिए, नाइन्टी परसेंट लोग इसी से त्राही माना है कि बिल में वेरिएशन क्यों आई। अगर आप बोलते हो कि पुराने जो आपने डिजिटल मीटर लगाए थे वो ठीक थे, तो फिर ये जो नए वेरिएशन है तो फिर आपके ऑफिशियल्स की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है इस पर, इस पर आप क्लियर करिए। Smart meter is a very genuine issue, तो इसमें हम जम्मू की जनता के साथ क्या कि ये जम्मू की जनता हम नहीं, हम भी जम्मू की जनता, हम भी उनके साथ हैं। ये हमें उनको कोई ये हमने कोई एहसान नहीं किया, हमने सपोर्ट एक्सटेंड करा है, ये हमारी दायित्व है। हमें आप अपने जम्मू के लोगों के साथ अगर हम नहीं आवाज़ उठाएंगे तो कौन उठाएंगे। Young lawyer association, high court bar association हमेशा शाना बशाना जम्मू के कॉज के लिए चलती रही। तीसरा इशू है अपना प्रॉपर्टी टैक्स को लेकर, उस पर एक ऑलरेडी क्लियर स्टैंड है और हमारी बार ने, हमारे जो प्रधान हैं विक्रम शर्मा जी, उन्होंने सीनियर एडवोकेट, उन्होंने ऑलरेडी इस पर अपना जो परसेप्शन है वो दे दिया है। रही बात जो हमारे सिविल सोसाइटी के कुछ मेंबर हैं जो जगह जगह पे युवा राज राजपूत सभा के मेंबर जो प्रोटेस्ट कर रहे थे, देखिए प्रोटेस्ट करने का हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हमें अधिकार देता है। मैं बोलता हूँ एक वायलेंट वे का तरीके को हम, हम भी सपोर्ट नहीं करते हैं, बट वो वायलेंट कहाँ कर रहे थे? रात को दस ग्यारह बजे दबे पाँव आना, जब उनकी, उनके जो बाकी मेम्बरान घर चले गए थे, चुपचाप बैठ के बेचारे बैठे थे, उनको आपने उठा के ले गए। ये इस चीज़ को हम सपोर्ट नहीं करेंगे। और मैं यहाँ से आपके मन से डैंग साहब मैं बोलना चाहता हूँ कि यंग लॉयर एसोसिएशन और हमारी हाई कोर्ट बार एसोसिएशन शाना बशाना जम्मू के मुद्दे के लिए साथ खड़ी रहेगी। और जो कल का चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने जम्मू बंद की कॉल दी है, हम उनके उनके जम्मू बंद को सपोर्ट करते हैं।
रोहित जी, जिस तरह की सख्ती सरोर में एडमिनिस्ट्रेशन ने दिखाई है और युवा राजपूत सभा के लोगों पे एफआईआर भी लगाई है, अरेस्ट भी किया हुआ है, ये सख्ती तब क्यों नहीं दिखती है जब ये टोल प्लाजा वाले आम लोगों के साथ गुंडागर्दी करते हैं, मारपीट करते हैं, टोल एक्स्ट्रा लेते हैं, नाजायज़ तरीके से जो है लोगों को परेशान किया जाता है, तब क्यों नहीं ये एफआईआर उन लोगों पे लगती है, तब क्यों नहीं ये एफआईआर उनको क्यों नहीं सलाखों के पीछे किया जाता है जो लोग मारपीट करते हैं, गुंडागर्दी करते हैं?
देखिए, ये जो टोल्स का नेक्सस है, ये ऑल ओवर इंडिया में कहीं भी भी देखिए बड़ा एक अजीब सा नेक्सस है। इसमें मुझे लगता है रिच पर्सन से ज़्यादा जो मसल मसल पावर वाले लोग हैं उनको ये टोल दिए जाते हैं। और आगे वो लोग यहाँ पे, मैं पर्सनली ज़ाती तौर पे बात पाऊँगा कि बड़ी बार आपका क्या होता है, रिचार्ज भूल जाता है किसी वजह से, हमने भी देखा है। और उनका जो कंडक्ट है towards the common people, so मतलब कि मैं मैं बोलूँगा इतने अजीब तरीके से बात करते हैं, एक आम आदमी शर्मसार हो जाता है। बट जब उनसे हम जेनुअनली बात करेंगे, आपका सिस्टम काम नहीं करा, दस सेकंड आप इतनी देर से जाम में फंसे हो, नहीं हमारा रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। आप देखिए वहाँ पे कैसे लोगों को, कैसे गुंडा एलिमेंट्स को वहाँ पे खड़ा कर दिया गया। और आज शर्म की बात है कि पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन ने पुलिस का संरक्षण दिया है उनको कि आप टोल चलाइए, और किसको चलाने के लिए, और वो लोग अपनी जेबें भर रहे हैं और कुछ मिली भगत, कुछ दो चार लोगों की मिली भगत को आप पुलिस संरक्षण करिए, आप टोल दीजिए। आप देखिए, मैं मीडिया बाइट्स में देख रहा हूँ, पुलिस की पहली बात आपने एक दफ़ा एक सौ चौंतालीस लगाई है, आपके वहाँ चेक पोस्ट बने हैं, आप वहाँ पे खड़े हो जाइए, आप वहाँ पे रोकिए। अगर आपने बोला, मैं माना आपने एक ऑर्डर इंप्लीमेंट कर दिया कि वन फोर्टी फोर धारा लग चुकी है, बट इसका मतलब ये थोड़ी कि आप टोल के ही उनके बूथ में बैठ जाइए और आप संरक्षण करिए उन लोगों का कि देखिए टोल। और मैं कई जगह आर्गूमेंट देना, कई लोग टोल के लिए अगर बहस कर रहे हैं, that is between that person और वो जो टोल कर्मचारियों के बीच में, पुलिस वालों का बीच में इंटरफेयर बनता ही नहीं है और वो उनको संरक्षण दे रहे हैं। तो ये बड़ी अजीब सी विडम्बना हो गई है, मेरे को समझ नहीं आ रही है एडमिनिस्ट्रेशन क्या प्रूफ करना चाहती है। हम डेवलपमेंट के अगेंस्ट नहीं है, हमारी बार ने पहले स्टैंड क्लियर किया कि देखिए डेवलपमेंट होगी तो ये चीज़ें छोटी मोटी ऊपर चीज़ें चलेंगी, बट आप पब्लिक में वो चीज़ एड्रेस क्यों नहीं कर पा रहे हो, पब्लिक को समझा क्यों नहीं पा रहे हो? ये बहुत शर्म की बात है, आपको पब्लिक को ये चीज़ें समझानी। जब आप मुझे नहीं समझा पा रहे हो, अगर मेरे को कोई बोला जाता है कि वकील तबका पढ़ा लिखा है तो और भी कोई बड़ा तबका लिखा है, मैं सबको बोल, आप मुझे समझाओ तो सही, आप बताते कुछ हो, दिखाते सब्ज़ बाग हो, कराते कुछ हो, लेकिन ये कुछ मेरी समझ से बाहर है।
जी सर, अगर बात करें हम जहां सारे संगठन जो हैं वो युवा राजपूत सभा के जो लोग हैं उनका समर्थन करते हुए दिख रहे हैं, आम जनता जो है उनका समर्थन करते हुए दिख रही है, कुछ ऐसे संगठन भी हैं जो एलजी एडमिनिस्ट्रेशन का समर्थन कर रहे हैं कि एलजी एडमिनिस्ट्रेशन जो भी कर रही है बहुत अच्छा कर रही है, शायद आपने कोई वीडियोस देखी होंगी।
देखिए सर, अभी तक हमारे व्यू में कोई वैसी वीडियो आई नहीं है, बट मैं अपना अपनी यंग लॉयर एसोसिएशन का बता सकता हूँ कि हम लोग पूरी सपोर्ट में उनके, जो भी बंद की कॉल दी गई है, और जो टोल है वो कम से कम जब तक रोड प्रॉपर कंस्ट्रक्ट नहीं हो जाता है, ट्रैफिक स्मूथ नहीं होती है, तब तक एग्जम्प्ट करना चाहिए सब गाड़ियों के लिए।
जी सर, जिस तरह से पहले प्रॉपर्टी टैक्स लाया गया, लोगों ने ऐतराज़ जताया, उसके बाद स्मार्ट मीटर आ गया, स्मार्ट मीटर पे ध्यान चला गया लोगों का, उसके बाद अब सरोर टोल प्लाजा पे चला गया। एक पुराना मुद्दा ख़त्म करने के लिए नया मुद्दा तो नहीं लाया जा रहा जिसे लोग जो है पुराने को भूल जाएं और नए की तरफ चले जाएं?
देखिए, जम्मू की जनता है, सब जानती है, ये एक मुद्दा लाए, वहाँ 10 मुद्दे लाए। जनता को 10 मुद्दे के बारे में आज बात कर रहे हैं। कल की डेट पे जम्मू बंद का काल इसी म- समर्थन में हम दे रहे हैं कि ये इन्होंने टोल लाया, इन्होंने प्रॉपर्टी टैक्स दिया, फिर उसके उसके साथ स्मार्ट मीटर दिए। क्या जो पुराने स्मार्ट मीटर थे वो भी इन्हीं सरकार के द्वारा लगाए गए थे? क्या उसमें कोई मीटर में कोई हेरा फेरी थी? क्या उसमें कोई मीटर में कोई इन- इन्हीं के द्वारा जो मीटर लगाए गए वो भी सरकार ने लगाए? क्या उस मीटर में क्या परेशानी थी जो नए मीटर लगाया जाए? इनका रेवेन्यू हमारे से अ, जम्मू के लोगों से कवर किया जाता है। जम्मू के लोगों कभी नहीं देगी इनको। जम्मू के लोग अब कोई समर्थन अ, इनके सरकार के खिलाफ विरोध करेगी, इनके समर्थन के साथ बिल्कुल नहीं खड़ी होगी जब तक ये इन्होंने तीन मुद्दे हमारे जम्मू के लोगों को गिफ्ट दिए हैं, toll, property tax, smart meter. ये सोचते हैं कि एक दिन हम ये मुद्दा देंगे, अगले महीने ये पिछला भूल जाएंगे। कोई हमें आज तक 2014 से लेकर आज तक जो करप्शन हुई, करप्शन इनकी सरकार के द्वारा हुई, जो पोस्टें निकली गई उनको क्रैश कर दिया गया। जो भी आज तक रिक्रूटमेंट हुई इनके द्वारा क्रैशमेंट हुई, वो कोई बच्चा बच्चा जम्मू का ज- जम्मू का बच्चा बच्चा नहीं भूल पाया। वो सब बातें हमारे पास याद है और इसी समर्थन में हम जम्मू के लोगों के साथ खड़े हैं और शाना बशाना खड़े हैं। और इनके काज जो इन्होंने हमारे साथ गलत किया जम्मू के लोगों के साथ, और ज- जिस भी इलाके में गली गली में आज प्रदर्शन हो रहा है, जो डिटेन हो रहे हैं पुलिस स्टेशनों में या जेलों में, उनको रहा किया जाए जल्दी से जल्दी, नहीं तो कल हम जम्मू बंद में समर्थन दे रहे हैं और इनके साथ खड़े हैं। ये इनको रहा नहीं किया दिया गया, रिलीज़ नहीं किया गया, तो हम इससे आगे जो समर्थन जम्मू के लोग करेंगे, हम उनके साथ में विचार रख के फिर आगे का स्टेप बताएंगे।
बिल्कुल मैम, आपसे भी बात करना चाहेंगे, क्या रिएक्शन रहेगा आपका?
Uh, मैं जैसे मेरे सीनियर एडवोकेट्स ऑलरेडी बोल चुके हैं इस बारे में, I just wanted to give some briefing of the facts before going to the any protest protest against anything like smart meters हो गए या टोल टैक्स हो गया। सबसे पहले हमें देखना है कि अभी गवर्नमेंट हमारी कर क्या रही है। हमारी constitutional right right to protest हमसे ले लिया गया। हम लोग वहाँ बैठ के एक पीसफुल प्रोटेस्ट कर, कर रहे थे। युवा राज राजपूत सभा वहाँ बैठ के एक पीसफुल प्रोटेस्ट कर रही थी, जो कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। बिफोर गोइंग टू एनीथिंग हम लोगों को देखना है कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट ही हमसे ले लिया गया है, हम प्रोटेस्ट ही नहीं कर सकते। और दूसरी बात, जो ये चीज़ें लेके आए हैं, स्मार्ट मीटर लेके आए हैं, प्रॉपर्टी टैक्स लेके आए हैं, ये लोग हमसे जगह जगह टोल भरवाते हैं। पहली बात हमें जो है वो देखनी चाहिए कि जो गवर्नमेंट हम पे ये हाई टेक चीज़ें जो इम्पोज कर रही है, क्या हमारे यहाँ पे युवा जो अभी आप देखेंगे हमारे जे एंड के में सबसे ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट है।
क्या आज के टाइम पे हम लोग वो टैक्सेस, वो जो चीज़ें हम पे इम्पोज की जा रही है, क्या हम वो भर सकते हैं? आप smart meters, this is my personal experience. Yesterday I was paying my bill on phone app जो उनकी है, उन्होंने मेरी uh, मेरी uh, जो बिल थी वो पंद्रह सौ रुपये थी, वो राउंड फिगर कह के कहते हैं दो हज़ार भरो, मैंने दो हज़ार रुपये भरा। I will show, I do have the screenshot also. अभी उसमें क्या शो हो रहा है, मुझे अभी पाँच सौ साठ रुपये और भरना है। किस बात का भरना है, क्यों भरना है, उसका कोई पता नहीं।
कोई पता नहीं।
This is the fact.
हम्म।
I have paid two thousand rupees, जबकि मेरा बिल सिर्फ पंद्रह सौ रुपये था।
हम्म।
कहाँ जाएगा युवा आज का? हमारे पास ना एम्प्लॉयमेंट है। Being a very young lawyer, I am very much, you know, I am very much surprised कि हम कहाँ जा रहे हैं। हमने इस गवर्नमेंट को क्यों लाया था, हम क्यों बढ़े थे इस गवर्नमेंट की तरफ से? हम चाहते थे कि हमें जो चीज़ें हमें जो नहीं मिली, जिन चीज़ों से हम डिप्राइव्ड थे, हमें वो चीज़ें मिले। हमने 370 के एब्रोगेशन का बहुत अच्छे से स्वागत किया, जम्मू के यूथ ने किया। किस रीज़न से किया? कि हमें जो चीज़ें जो हमें नहीं मिली, जिस चीज़ों से हम डिप्राइव्ड थे, क्या पता हमें वो चीज़ मिलेगी। लेकिन आज हम सिचुएशन देखेंगे तो टोटली डिफरेंट है। हमें जो चीज़ें मिलती थी आज हमें वो भी नहीं मिलती। हमें राइट था प्रोटेस्ट करने का, हमसे वो भी छीन लिया गया। तो एक युवा जाएगा कहाँ? तो इसीलिए जैसे मेरे सीनियर एडवोकेट्स जैसे समर्थन कर रहे हैं इस प्रोटेस्ट का, we are with them and हम इनके प्रोटेस्ट का एक बहुत अच्छा हिस्सा बनना चाहते हैं। Thank you.
चलिए, शुक्रिया हमारे साथ बातचीत करने के लिए आप सबका। तो जिस तरह से आप सब आज हाई कोर्ट में जिस तरह से बार एसोसिएशन के द्वारा जो है एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से जो समर्थन किया गया है कल जम्मू बंद का, उसी तरह से वाई एल ए के द्वारा भी जो है इस समर्थ इस बंद, कल बंद को जो है, जम्मू बंद को जो है समर्थन किया गया है। आपकी इस सब पे क्या राय है? आप भी अपनी राय जो है ज़रूर साझा कीजिएगा। इसी तरह की मज़ीद अपडेट्स के लिए आप देखते रहें News sehar India. मैं अरफाज अहमद, कैमरामैन शाहनवाज के साथ।